तारीफ करूं क्या उसकी जिसने तुम्हें बनाया। दोस्तों, आप मेरी आवाज पे मत जाइएगा, लेकिन मेरी जो भावनाएं हैं उसको महसूस कीजिएगा। मेरा नाम है CA Praveen Golchha from Excel Educational Institute Raipur, और ये तारीफ मैं आपकी कर रहा हूं। सर हमारी तारीफ कर रहे हो? हमारी तारीफ तो आज तक किसी ने नहीं की, लेकिन बेटा मैं आपको बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं कि आपने क्या क्या नहीं किया। मैं आपको बताना चाहता हूं बेटा कि आपके अंदर कितनी काबिलियत है। सबसे पहले आपने क्लास ट्वेल्थ का Exam दिया, Exam खत्म भी नहीं हुए थे कि आपने सीए में एंट्री कर ली। कितना अनसर्टेनिटी का माहौल था देश में, आपको याद हो रहा होगा। उसके बाद उसके बाद बेटा जब आप सीए फाउंडेशन में घुसे तो आपकी कहीं ना कहीं तमन्ना थी कि हमको face to face class attend करने मिलेगी, लेकिन बेटा लेकिन बेटा पहला बम गिरा आपके ऊपर और आपको फेस टू फेस की जगह वर्चुअल क्लास मिली, जिसको आपने आपने बड़े प्यार से स्वीकार कर लिया। आप स्टेबल रहे, आप काम रहे। उसके बाद बेटा फिर आप नवंबर के Exam की तैयारी किए, फिर इंस्टीट्यूट ने नवंबर का दिसंबर Exam कर दिया। उसके बावजूद भी बेटा आपने अपना पेशेंस लूज नहीं किया, आप डटे रहे, आप डटे रहे। फिर आपके ऊपर एक और बड़ा बम धमाका हुआ। वो कैसा हुआ बेटा कि इंस्टीट्यूट ने बोला कि नहीं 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 दिसंबर Exam लेंगे, लेकिन हम आपको जनवरी का भी ऑप्ट आउट ऑप्शन देंगे। लेकिन आप बेटा, आपके अंदर हिम्मत थी, आपने बोला नहीं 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 हमको दिसंबर में ही Exam देना है, क्योंकि आपका बेटा विजन क्लियर था, आपका विजन क्लियर था and clarity is power, clarity is power. तो बेटा मैं आपको ये तारीफ मैं एक्चुअल में इसीलिए कर रहा था, और मैं आपके बेटा जज्बे, जोश, जुनून, आपकी जो पेशेंस है, आप में जो कामनेस है बेटा, और आपके अंदर जो डिसिप्लिन, सिंसियरिटी, उन सबका मैं सैल्यूट करता हूं बेटा, क्योंकि इतना इतनी अनसर्टेनिटी किसी के भी जिंदगी में आ जाए ना बेटा, तो उसका दिमाग जो है ना वो दही बन जाता है। लेकिन आपने इतनी अनसर्टेनिटी को इतने इतने प्रॉपर तरीके से आपने झेला बेटा, इसलिए मैं आपको सैल्यूट करना चाहता हूं। तो मुझे ये लगता है, मुझे ये लगता है और गर्व से कहता हूं मैं कि बेटा आपके अंदर सीए बनने के वो सारे बेसिक गुण मौजूद है। जी हां, अरे भैया ट्वेल्थ के बाद कई लोग तो सीए के बारे में क्या किसी के बारे में सोचते नहीं, बोले आराम से सोचेंगे, लेकिन आपने बीच Exam में सीए के अंदर आप घुस गए, है ना। उसके बाद वर्चुअल क्लासेस, और पहली बार पहली बार जिंदगी में आपको क्लास मिली, वो भी वर्चुअल मिली, और आपने उसको बेटा दोनों हाथों से लिया, और फिर ऑप्ट आउट का भी ऑप्शन छोड़कर आप बेटा लगे रहे, ठीक है। तो सीए में यही तो जरूरी है, सीए का कोर्स टफ नहीं है, सीए का कोर्स टफ नहीं बेटा, उसमें डिसिप्लिन चाहिए, कंसिस्टेंसी चाहिए, हार्ड वर्क चाहिए, सिंसियरिटी चाहिए, और वो सब चीज आपके अंदर मौजूद है। मैं इस जज्बे को सलाम कर रहा हूं बेटा।
अब लेकिन आपको मालूम है बेटा, सीए फाउंडेशन Exam हो गई, ओके, बहुत अच्छा खेल रहे हैं आप, बहुत बढ़िया खेल रहे हैं, आपका रन रेट गजब है, लेकिन बेटा अपने को पूरा मैच जीतना है, तो अब रेडी हो जाइए, रेडी हो जाइए अगले पड़ाव के लिए CA-INTER, अगले पड़ाव के लिए CA-INTER। और मेरे को काफी खबर मिली है सीए फाउंडेशन के पेपर के बारे में, आप लोगों ने भर भर के तारीफ की एक्सेल की कि सर पूरा का पूरा पेपर एक्सेल की बुक से आया है। और बेटा खास बात बताऊं, सीए फाउंडेशन का ही नहीं, CA-INTER का भी जो पेपर है वो पूरा हमारे नोट्स में से आया है। तो ये बहुत खुशी की बात है बेटा। तो अब मैं कुछ बातें करना चाहता हूं, क्योंकि इतनी सारी क्वेरीज आ रही है, तो मैंने बोला कि क्यों ना एक वीडियो बना के मैं क्लैरिटी लेकर आऊं आप लोगों के बीच में। सर पहला क्वेश्चन, हमारा अटेम्प्ट कब ड्यू होगा? आंसर है नवंबर। आपको नवंबर की आदत है ना, तो नवंबर 21 ये होगा आपका अटेम्प्ट। ओके, इसके बाद मैं वन बाय वन क्वेश्चन लेते आ रहा हूं जो जो मेरे को आए हैं दिमाग में। अब सर क्या मुझे CA-INTER तुरंत चालू कर देना चाहिए? Yes of course, of course. क्यों? मैं आपको एक एक करके रीजन बताता हूं बेटा। सबसे पहले जो, जो CA-INTER का जो बोध रूप है ना, वो लगभग 1350 घंटे का कोर्स है, बोध रूप की बात कर रहा हूं। और अगर आप अभी ज्वाइन करते हैं तो लगभग हम, हमारी ये प्लानिंग है बेटा, देखो जो, जो एक, एक जो बैच चालू होती है ना, वो होती है आपका रिजल्ट के बाद। तो हम ये एक्सपेक्ट करें कि आपका रिजल्ट लगभग एक महीने के बाद आएगा। तो इस एक महीने में हम आपका 175 से 200 घंटे का कोर्स कंप्लीट करवा देंगे। 175 से लेकर 200 घंटों तक का कोर्स कंप्लीट करा देंगे रिजल्ट के पहले, ठीक है। मतलब रिजल्ट के बाद जो ज्वाइन करेंगे ना बेटा, वो कहीं ना कहीं आपसे पीछे हो जाएंगे। आपके अंदर भी एनर्जी है बेटा, उस एनर्जी को यूज करना है, उस एनर्जी को भूलना नहीं है आपको। फिर आपका स्टडी फ्लो बना रहेगा बेटा। अभी आप में स्टडी करने का एक अलग, आप मेरे को मालूम है बेटा कि आप क्या लगे थे, क्या आपने हार्ड कोर मेहनत की बेटा, तो वो जो स्टडी का जो फ्लो है ना बेटा, ये कंटिन्यू रहेगा, ये आपका बेनिफिट है। फिर अभी जो टाइम है ना, मैं, मैं अभी की तुरंत की बात नहीं कर रहा हूं, अरे हफ्ते भर खूब मजे करो, जो मर्जी हो करो बेटा, लेकिन उसके बाद आप खुद बोर हो जाओगे, क्योंकि आप सिंसियर हो ना बेटा, आपका जो फोकस है वो क्लियर है ना, तो बेटा आ, आपका जो बेस्ट यूटिलाइजेशन ऑफ टाइम यही है। वो जो एक महीने का पीरियड है ना, उसको आपको बेस्ट यूटिलाइजेशन करना है। फिर आप दूसरों से आगे बढ़ जाएंगे। भाई आपके कुछ दोस्त हैं ना जो ऑप्ट आउट ले चुके हैं, या कुछ ऐसे दोस्त हैं जो अभी Exam दे दिए लेकिन वो अभी आराम करना चाहते हैं एक महीने तक, हम कुछ नहीं करेंगे, तो बेटा आप उनसे एक कदम आगे बढ़ जाओगे। वैसे भी आप आगे चल रहे हो और आगे बढ़ जाओगे। ओके, इसके बाद अब इसका मेन फायदा मिलेगा बेटा पीएल, क्योंकि 200 घंटे का कोर्स आपने पहले से करके रखा है, ठीक है, तो जो लोग बाद में ज्वाइन करेंगे उससे आप 200 घंटे आगे रहेंगे। पीएल में 200 घंटे का मतलब समझ रहे हैं आप, आपको 200 घंटे का एक्स्ट्रा पीएल मिलेगा। और मैं एक बात बताऊं बेटा, ये 200 घंटे का जो एक्स्ट्रा पीएल होता है ना, उस पीएल में लगभग 4 सब्जेक्ट कंप्लीट हो जाते हैं।
चार सब्जेक्ट, अरे पचास पचास घंटे में लगभग ऑन एन एवरेज रिवीजन में इतना ही टाइम लगता है बेटा। और एक्सेल के स्टूडेंट को इससे ज्यादा टाइम नहीं लगता, क्योंकि हम इतना घुटवा देते हैं क्लास के दौरान, हम पूरी ताकत से पढ़ाते हैं बेटा और बहुत हार्ड वर्क करते हैं और बहुत बहुत हार्ड वर्क करवाते हैं स्टूडेंट से। तो पचास पचास घंटे में मतलब अरे भैया टोटल एक ग्रुप में चार ही सब्जेक्ट होते हैं, तो ये 200 घंटे का जो एक्स्ट्रा टाइम अभी आप लगाओगे ना, तो आपके चार पेपर रिवीजन हो जाएंगे। मतलब बाकी लोगों के, बाकी लोग जब पीएल स्टार्ट होगा ना, उसके पहले आप चार सब्जेक्ट खत्म करके बैठोगे, सोचो बेटा। और इसकी वजह से बेटा एआईआर आने की चांसेस भरपूर बढ़ जाएंगे। एआईआर आने के, मेरे को मालूम बेटा सीए फाउंडेशन में आपको बड़ा दुख हो रहा है ना, क्योंकि इंस्टीट्यूट ने एआईआर जो इंस्टीट्यूट देती थी ना वो खत्म कर लिया, ठीक है। हमको बड़ा बहुत दुख हो रहा है क्योंकि एआईआर वन हमारे यहां से दो बार आ चुके हैं, तो हमको बहुत दुख हो रहा है, आपको भी दुख हो रहा है। लेकिन बेटा ये जो अपने अंदर की जो कशिश है ना बेटा, अब उसको CA-Inter में दूर करेंगे और एआईआर हासिल करके रहेंगे। ओके, इसके बाद सर CA-Inter के बारे में थोड़ा बताइए। अभी बताते हैं बेटा, कुछ कुछ खास चीजें सुनिएगा। सबसे पहले इसमें आठ पेपर होते हैं, मैं दोनों ग्रुप की बात कर रहा हूं, एक ग्रुप में चार, दूसरे ग्रुप में चार, लेकिन पेपर आठ है लेकिन उसमें सब्जेक्ट इलेवन है। कुछ कुछ में जैसे आपने फाउंडेशन में पढ़ा था ना बेटा, बीसीआर भी था, फिर इंग्लिश भी, सॉरी बीसीआर था, लॉ था, वैसी दो सब्जेक्ट हो गई है, वैसी टोटल ग्यारह सब्जेक्ट हैं। फिर ये पूरा का पूरा सब्जेक्टिव पेपर है, पूरा का पूरा सब्जेक्टिव पेपर है, लेकिन जो थ्योरेटिकल पोर्शन है ना, जो थ्योरी पार्ट है, जैसे लॉ हो गया, ऑडिट हो गया, ईआईएस हो गया, ये जो थ्योरेटिकल पोर्शन है ना, उसमें तीस परसेंट आपके एमसीक्यू बेस आते हैं, लेकिन वो एमसीक्यू बेस भी केस स्टडी बेस आते हैं। तो मतलब कुल मिला के सब्जेक्टिव है बेटा, मेहनत ज्यादा है, मेहनत ज्यादा है, आपको समझ रहे होंगे सब्जेक्टिव का मतलब। फिर आपके पास जो CA-Inter है ना, मेरे को लगता है कि पूरे ca course में सबसे टफ CA-Inter है। टफ का गलत मतलब मत लेना, टफ का मतलब हार्ड वर्क वाला, ठीक है। टफ तो कुछ नहीं होता, आपको मालूम, मेरे को भी मालूम है, क्योंकि इसमें आपको प्रिपरेशन करने के लिए बहुत कम समय मिलता है। आपका नवंबर Exam आने वाला है, सोचिए आप, ठीक है। और कितने पेपर बेटा? आठ, और आठ में भी क्या है बेटा? सब्जेक्टिव। सीए फाइनल इजी है इंटर से, क्यों इजी मालूम आपको? सीए फाइनल की तैयारी करने के लिए, सीए फाइनल की तैयारी करने के लिए ढाई साल का टाइम मिलता है। ढाई साल के बाद आपको सीए फाइनल का Exam मिलेगा, लेकिन CA-Inter तुरंत आपके ऊपर आने वाला बेटा, लगभग आठ नौ महीने का समय और आपके आठ पेपर आपको तैयार करना है। तो इसलिए मैं बोलता हूं कि सबसे टफ है। <clears throat> Okay, इसके बाद रैंक लाने का जो मौका है ना, अब वो आपको मिलेगा बेटा CA-Inter में। ओके, <clears throat> फिर इन बिटवीन कॉलेज भी आएगा, ध्यान रखना, क्योंकि आप फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर में होंगे तो आपका कॉलेज का भी Exam इन बिटवीन आने वाला है, इसको भी भूलना मत। फिर अगला सवाल है, सर आप बताइए सीए, हम अब हमारे अंदर इच्छा हो रही है कि सीए फाउंडेशन, CA-Inter के बारे में कुछ बात की जाए, तो CA-Inter की नई बैचेस कब से होगी? <clears throat> सुनिएगा बेटा, हमारी डेमो क्लासेस स्टार्ट होगी यूट्यूब में, यूट्यूब लाइव हमारी डेमो क्लासेस होगी। ये देखिए शेड्यूल आपको दिख रहा होगा। ग्रुप वन हम चालू करेंगे बेटा इक्कीस तारीख से लेकर चौबीस तारीख तक, इक्कीस बाईस तेईस चौबीस, <clears throat> ग्यारह बजे से लेकर साढ़े बारह बजे तक डेढ़ घंटे का हम एक एक दिन एक एक सब्जेक्ट लेंगे ग्रुप वन का। और इसके बाद ग्रुप टू।
क्योंकि मैक्सिमम जो अर्ली बर्ड जो ज्वाइन करते हैं ना, ये जो हमारी बैच है EARLY BIRD BATCH बोलते हैं हम लोग उसको, वो लोग बोथ ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं क्योंकि उनको फायदा मिलता है, ठीक है, वो बाकी लोग से अलग है, तो उनकी सोच भी बाकी लोगों से अलग होती है। तो और 25 और 26 दो दिन हम ग्रुप टू के चार सब्जेक्ट को कंप्लीट करेंगे, मतलब दो दो दिन चलेगा, तो 11 से लेकर डेढ़ बजे तक वो चलेगा। और जो रेगुलर क्लासेस है 27 दिसंबर संडे है, मंडे से हमारी 28 तारीख से रेगुलर बैचेस स्टार्ट हो जाएगी। और उसकी टाइमिंग उधर क्या होगी वो हम आपको डेमो क्लास में आपको इंटीमेट करेंगे। फिर सर ये बताइए CA-INTER वर्चुअल होगी कि फेस टू फेस? बेटा आपको मालूम है अभी जो देश के हालात हैं तो उसके हिसाब से वर्चुअल क्लास ही होगी, क्योंकि फेस टू फेस क्लास चालू करने की अनुमति हमको नहीं मिली है, तो इसलिए ये क्लासेस भी क्या होगी, वर्चुअल। <clears throat> सर वर्चुअल क्लास का कोई बेनिफिट है क्या? अरे बेटा ज्ञानी को क्या ज्ञान दूं, आपको तो अच्छे से मालूम बेटा सीए फाउंडेशन तो पूरा वर्चुअल में पड़ा है, तो वर्चुअल में कुछ माइनस है लेकिन कुछ प्लस भी है। और आपको मालूम है कि हम लोगों ने क्या किया था बेटा, माइनस को भी प्लस में कन्वर्ट कर लिया था, आपको मालूम होगा। अरे कई लोगों ने क्या बोला कि सर हमको ऐसा लगा भी नहीं, ऐसा कभी सोचा भी नहीं था हमने कि वर्चुअल क्लास भी इतनी जबरदस्त हो सकती है। तो इतने प्यारे प्यारे कमेंट आप लोग क्या आते हैं ना बेटा कि दिल बाग बाग हो जाता है, मजा आ जाती है। तो वर्चुअल क्लास के अपने बेनिफिट्स हैं, ये मैंने पहले भी बताया वीडियोस में, तो इसके ऊपर मैं बात नहीं करूंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब CA-INTER वर्चुअल क्लास के हमारे फीचर्स, ये मैं आपको थोड़ा सा बताना चाहता हूं इसके बारे में। हाँ जी बेटा, सबसे पहले ये जो आपको क्लासेस दी जाएगी वो रिकॉर्डेड रहेगी, लेकिन, लेकिन बेटा आपकी लाइव की इच्छा है ना, हमारी भी इच्छा है, हम डेली आपसे लाइव मिलेंगे, डेली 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 आपसे लाइव मिलेंगे, और जितने डाउट होंगे ना बेटा उस क्लास के हम डेली दूर करेंगे। हर फैकल्टी से आपको इंटरेक्ट करने का मिलेगा मौका। इसके बाद twenty four into seven doubt clearing, आपको मालूम है एक्सेल में है बेटा ये फीचर, एक्सेल ने सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया है, तो twenty four into seven doubt clearing आपको CA-INTER में भी मिलेगी। फिर वीकली टेस्ट होता है ना बेटा फाउंडेशन में, इंटर में भी होगा विथ इवेल्युएशन। हम पूरी वीकली टेस्ट की कॉपीज चेक करके आपको देंगे। ओके, ये बड़ा इंपॉर्टेंट फीचर। फिर जैसे ही कोर्स कंप्लीट होता है, मॉक टेस्ट दिए थे ना बेटा आपने, तीन दिए थे हम लोग ने, तो वैसे इंटर में भी मॉक टेस्ट होगा। और, और क्या बताइए सर, फ्रीक्वेंट रिवीजन, अरे हम लोग छोड़ते नहीं बेटा, हम, हम लोग आपके साथ साथ हम लोग भी मेहनत करने में विश्वास करते बेटा। इतने रिवीजन होंगे, इतने रिवीजन होंगे कि पीएल में हमारे जो बोथ ग्रुप के बच्चे ना वो क्या बोलते हैं, सर हमारे पीएल में एक से डेढ़ महीने के अंदर हमारा बोथ ग्रुप पूरा रिवीजन हो जाता है दो बार। तो कितना फायदा क्यों मिलता है? क्योंकि हम लोग छोड़ते नहीं बेटा, हम आपके साथ विश्वास, हम, हम लोग का ये विश्वास है कि आपके साथ हम भी मेहनत करें, लगे रहें। <clears throat> फिर ये जो क्लासेस होगी ऐप बेस होगी, ये जो ऐप है वो एंड्रॉयड फोन में, अ, या फिर <clears throat> डेस्कटॉप और जो लैपटॉप है उसमें होगा। अनलिमिटेड व्यूज, हाँ आपके एग्जाम तक जितनी बार चाहे उतनी बार आप उसको देख सकते हो, उसके मजे ले सकते हो बेटा। ओके, इसके बाद अब बेटा हमारे नोट्स है फाउंडेशन में, जैसे एक्सक्लूसिव नोट्स है ना, आप लोग बोलते हो ना कि सर पूरे पूरे क्वेश्चन उसमें से थे, वैसे CA-INTER में भी पूरे के पूरे जो क्वेश्चन है बेटा हमारे नोट्स में से आते हैं लगभग लगभग, ठीक है, कुछ एक क्वेश्चन आ सकता है वो अलग बात है।
क्यों? क्योंकि CA-Inter में भी बेटा हमने आईसीए का study mat, RTP, MTP, pass exam question और एडिशनल क्वेश्चन भर भर के दिए हैं और उसकी पूरी हार्ड कॉपी जो एक्सेल की बुक है ना वो आपको पोस्ट के द्वारा हम पहुंचाएंगे। ओके, फिर जब कोर्स कंप्लीट होगा उसके बाद हंड्रेड परसेंट रिवीजन होता है। एक बात बता दूं, <clears throat> अभी जिन स्टूडेंट ने ऑप्ट आउट किया ना, इंटर की बात कर रहा हूं मैं, तो हम लोग उनके लिए एक महीने का हमने उनके लिए पूरा का पूरा कंप्लीट यूट्यूब लाइव रिवीजन ले रहे हैं हम लोग। हमारा पर्पस है कि ऑप्ट आउट वाले कहीं ना कहीं कुछ दिक्कत में थे तो उनको सपोर्ट किया जाए, तो एक महीने का एक महीने का यूट्यूब लाइव रिवीजन हम लोग ले रहे हैं, अभी चल रहा है हमारा, तो वो नेचुरली आपके साथ भी होगा बेटा, हंड्रेड परसेंट हम रिवीजन आपको देंगे। इसके बाद अब मैं बताना चाहता हूं <clears throat> हमारे एक्सेल के जो टीम है, जस्ट ए मिनट, हाँ जी, हमारे टीम में आठ सब्जेक्ट के लिए आठ फैकल्टीज है, बिगेस्ट टीम है बेटा, <clears throat> और सारे के सारे जो फैकल्टी मेंबर है all are qualified, qualified and experience chartered accountant. चलिए <clears throat> मिलते हैं अपनी फैकल्टी टीम से। देखिए बेटा, ग्रुप वन में B L Agarwal sir, twenty nine years of teaching experience है ना, मतलब, अ, जो जिनको सर ने पढ़ाया ना उनके बच्चे भी अभी सर से पढ़ रहे हैं। फिर my self CA Praveen Golchha, मैं आपको लॉ पढ़ाऊंगा बेटा इस बार। और इसके बाद संजय सर को आप जानते हैं, सीए लविश मथानी कॉस्टिंग पढ़ाने वाले हैं। ग्रुप टू में देखिए बीएल सर जो एडवांस अकाउंट मतलब अकाउंट्स ग्रुप वन ग्रुप टू दोनों बीएल सर लेने वाले हैं। सीए आलोक अग्रवाल ईआईएस एक्सपर्ट। फिर करनी बोथरा, अरे ये तो स्टैंडर्ड ऑन, और जो स्टैंडर्ड होता है ना बेटा वो रटवा देते हैं, घोटवा देते हैं। <clears throat> इसके बाद सीए लविश मथानी आप क्लास में अटेंड करेंगे, आपको मजा आ जाएगा। इसके बाद अभिषेक बरडिया सर, इनसे आप ऑलरेडी पढ़ चुके हैं बेटा, क्या बताऊं। और सीए प-, पवन करमले सर, ये सीए फाइनल वालों का एसएफएम पढ़ाते हैं और वो हमारे यहाँ CA-Inter में फाइनेंशियल मैनेजमेंट पढ़ाएंगे। तो हर फैकल्टी भरपूर एक्सपीरियंस है, भरपूर क्वालिफाइड है, तो आपको उनका, और आठ फैकल्टी आठ सब्जेक्ट, ओके, आप समझ पा रहे होंगे बेटा क्या क्वालिटी आपको मिलने वाली है। अब सर अब ये बताइए हमारा कोर्स कंप्लीट कब तक होगा? तो बेटा आपके कोर्स की डेडलाइन है फिफ्टींथ अगस्त, स्वतंत्रता दिवस के दिन हम आपको करने वाले स्वतंत्र, मतलब करीब ढाई महीने का आपको पीएल मिलेगा। और मैंने बताया ना बेटा, आप किसी और क्लास से कंपेयर मत करना, अरे कोर्स हम कभी भी खत्म करा सकते हैं, लेकिन मैं अपने बच्चों की बात कर रहा हूं, हमारे एक्सेल के जो बच्चे हैं उनको, उनका कहना है कि सर एक से डेढ़ महीने में दो रिवीजन हम कर लेते हैं, तो आपको बेटा ढाई महीने का टाइम मिल रहा है। क्यों मिल रहा है? क्योंकि आप अभी से ज्वाइन करने वाले हैं, तो इसलिए आपको इतना जबरदस्त फायदा मिलेगा। आप, <clears throat> आप तीन बार रिवीजन कर पाएंगे, मैं एश्योरेंस देता हूं बेटा, मैं गारंटी देता हूं तीन बार। और आपको मालूम है ना, फाउंडेशन में मैं आपको रिवीजन शेड्यूल देता हूं, तो वो आपको इंटर में भी देंगे, हर सब्जेक्ट का रिवीजन शेड्यूल देंगे कि कितना सब, कितना दिन, मतलब कितना कितना दिन में first revision, second revision, third revision होगा, एग्जाम डे के दिन क्या होगा, ये सारी चीजें आपको मिलने वाली है।
सर अब थोड़ा सा फीस स्ट्रक्चर बता दीजिए, अभी बता देते हैं बेटा। तो ये जो कोविड का जो टाइम है उसको ध्यान में रखते हुए बेटा हमारी फीस स्ट्रक्चर मैं आपको बता दूं, thirty eight thousand for group one all subject, चारों सब्जेक्ट का thirty eight thousand, group two का चारों सब्जेक्ट का मिला के तीस हजार रुपए फीस है। अगर आप दोनों ज्वाइन करते तो fifty nine thousand five hundred rupees की फीस हमारी, केवल fifty nine thousand five hundred की फीस है बेटा बोथ ग्रुप ज्वाइन करने पर। मतलब बोथ ग्रुप में नेचुरली हम लोग फीस कम कर लेते हैं, और ये जो भी फीस है बेटा उसमें जीएसटी एक्स्ट्रा रहेगा। फिर अर्ली बर्ड ऑफर, अगर आप अगर आप 26 जनवरी तक दिसंबर तक ज्वाइन करते हैं तो अर्ली बर्ड ऑफर है टेन परसेंट, जो भी आपकी जो फीस है उसका टेन परसेंट स्कॉलर आपको अर्ली बर्ड ऑफर मिलता है। और, और, और ये है बेटा सबसे खास, हम चाहते हैं कि जो स्कॉलर बच्चे हैं जो सीए फाउंडेशन में अपने आप को प्रूव कर चुके हैं, हम उनको कुछ स्कॉलरशिप देना चाहते हैं। तो हमारे यहाँ परसेंट के बेस पर अप टू twenty five percent scholarship है। तो उसका डिटेलिंग आप एक्सेल ऑफिस में फोन करके ले सकते हैं। आप देख रहे होंगे बेटा नंबर बाजू में है, तो उसमें आप कभी भी कॉल करके जानकारी और ले सकते हैं। अब एक क्वेश्चन आपके मन में आ रहा होगा कि सर अनफॉर्चुनेटली मैं ज्वाइन तो कर लेता हूं, लेकिन अगर सीए फाउंडेशन फेल हो जाता हूं तो मेरा फीस का क्या होगा बेटा, मेरी फीस का क्या होगा सर बताइए। तो कुछ नहीं, आपका जो ट्यूशन फीस है वो हंड्रेड परसेंट आपको रिफंड कर दिया जाएगा। <clears throat> क्या मैं face to face class join कर सकता हूं? क्योंकि अगर भविष्य में फेस टू फेस का गवर्नमेंट अनाउंस करती है तो क्या मैं ज्वाइन कर पाऊंगा क्या? आंसर इज यस, कर पाएंगे, लेकिन एक्चुअली गवर्नमेंट की गाइडलाइन के हिसाब से चलेगा। हो सकता है गवर्नमेंट नहीं बोल दे कि पचास से ज्यादा लोगों को नहीं रखना है, तो उस केस में first come first serve basis पे हम एडमिशन ले पाएंगे। और कन्वर्शन के थोड़े बहुत जो नॉमिनल चार्जेस है, क्योंकि फेस टू फेस में थोड़े से खर्चे ज्यादा रहते हैं, तो उसके जो कन्वर्शन का जो भी हम चार्जेस बताएंगे आपको उस समय, तो वो चार्जेस पे करके आप, आप फेस टू फेस में कन्वर्ट कर पाएंगे। मतलब दोनों ऑप्शन आपके पास हैं, आप वर्चुअल को कंटिन्यू कर सकते हो या फेस टू फेस में कन्वर्ट करा सकते हो on payment of conversion charges. ठीक है, तो ये अभी इसके लिए बोलना कुछ भी मुश्किल है, तो गवर्नमेंट की जो गाइडलाइन आएगा उसके हिसाब से इसके ऊपर हम लोग बाद में बात कर सकते हैं। और इस वीडियो के साथ मैंने बहुत इंपॉर्टेंट डिस्क्रिप्शन लिंक आपको डाल के रखे हैं, तो उसको आप जरूर से देखिएगा। और, और, और मैं चाहता हूं कि बेटा घर पे रहे, सुरक्षित रहे, अपना ख्याल रखें, अपने घर वालों को ख्याल रखें, ओके। और Excel Educational Institute का जो हेल्पलाइन नंबर है ये मैंने यहाँ पे स्क्रीन पे दे दिया, ताकि आपको कोई भी डाउट है तो आप बिल्कुल वहां पे फोन करके आप पता कर सकते हैं, ओके। तो इसके साथ मैं आपसे अपील करता हूं कि जो ये जो वीडियो है वो आपके जो जो स्टूडेंट्स आपके दोस्त यार हैं, जिनको भी लगता है कि ये हेल्पफुल हो सकता है ये वीडियो उनके लिए, तो उनको जरूर से जरूर से बेटा फॉरवर्ड कीजिएगा। और Excel Education Institute जाते जाते मैं आपको कुछ उसको बताना चाहता हूं और एक, एक वीडियो क्लिप आपके लिए छोड़ के जा रहा हूं, क्योंकि अगर आप नए हैं तो आपको पता चल पाए एक्सेल के बारे में, रिजल्ट्स के बारे में। तो टोटल हमारे यहां से एक सौ चालीस ऑल इंडिया रैंक अभी तक हमने दिए, और उसमें से पिछले दो साल में हमने धमाका करके चौरासी स्टूडेंट्स हमारे यहां से एआईआर आए हैं। सीए फाउंडेशन में फर्स्ट एआईआर हमारे यहाँ दो बार आए, सेकंड रैंक थर्ड रैंक भरे हुए बेटा। नवंबर नाइनटीन जो लास्ट Exam हुई थी, क्योंकि मई ट्वेंटी का Exam तो हुआ नहीं, हुआ नहीं था, उसमें टोटल सीए फाउंडेशन के हमारे यहाँ से इकतीस, एक अटेम्प्ट में इकतीस स्टूडेंट्स ने एआईआर हासिल किया था, उसमें एआईआर वन भी शामिल है। सर CA-INTER का बताइए, CA-INTER का सुनिए बेटा, अभी तक टोटल 23 ऑल इंडिया रैंक हमने CA-INTER में दिए हैं। उसमें से जो लास्ट Exam हुआ है नवंबर 19, उसमें से 5 एआईआर दिए हैं। 5, किसी इंस्टीट्यूट के लिए एक एआईआर भी प्राउड की बात होती है। अपने लास्ट Exam में बेटा 5-5 ऑल इंडिया रैंक दिए हैं। तो पासिंग रिजल्ट की जहां तक बात है, अपने पासिंग परसेंट की बात है, तो 1.5 टू 2% नेशनल लेवल का जब भी रिजल्ट आता है उससे एक्सेल का रिजल्ट 1.5 से 2 गुना तक होता है। तो इसके साथ मैं अपनी बात को यहीं पे विराम देता हूं बेटा, और आप आराम से सोच के फैसला लीजिएगा। मैंने पूरी बातें कंप्लीट कर दी और जाते जाते मैं एक्सेल की एक वीडियो क्लिप आपके साथ छोड़ के जा रहा हूं ताकि एक्सेल के बारे में आपको कुछ पता लग सके। Okay, all the best, take care, bye bye.